हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। 2024 चुनाव बेहद ही करीब है, ऐसे में हर पार्टी अपने अपने तरीके से लोकसभा चुनाव की तैयारी में जुट गई है। इसी बीच आज बसपा सुप्रीमो ने लखनऊ में एक बहुत बड़ी बैठक बुलाई। ये बड़ी बैठक इसलिए महत्वपूर्ण क्योंकि इसमें उम्मीदवारों के चयन को लेकर बात की गई है। माना जा रहा है बहुत जल्द ही उम्मीदवारों की सूची आ सकती है। दोस्तों, ये बैठक खासतौर से उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के पदाधिकारियों के साथ की गई है। एक समीक्षा बैठक इसे कहा जा रहा है। समीक्षा की गई है तमाम पदाधिकारियों के कामों की, क्योंकि जो टारगेट दिए गए थे पदाधिकारियों को वो पूरा हुआ या नहीं, और आगे कैसे कैसे आगे बढ़ना है, कैसे लोकसभा चुनाव को लड़ना है, किस तरीके से लड़ना है, आज बसपा सुप्रीमो ने अपने पदाधिकारियों को गुरु मंत्र दे दिया है। तो खास तौर से इसमें दो स्टेट के, उत्तर प्रदेश उत्तराखंड के जो पदाधिकारी थे इसमें मौजूद थे। अब जानते हैं कि आखिर उद्देश्य क्या था। उद्देश्य साफ तौर पर यही है कि पार्टी के जनाधार को सर्व समाज में कैसे बढ़ाया जाए। यहां पर बसपा सुप्रीमो सिर्फ एक समाज की बात अब नहीं कर रही है, अब कह रही है कि सर्व समाज में कैसे अपनी पहुंच को बढ़ाया जाए। पार्टी के जनाधार को सिर्फ बहुजन नहीं, सर्व समाज में बढ़ाने की बात सामने आ रही है। साथ ही साथ पार्टी संगठन को कैसे मजबूत किया जाए, इसको लेकर भी चर्चा की गई है। तो लोकसभा चुनाव की तैयारी में बसपा सुप्रीमो बेहद ही एक्टिव हो चुकी हैं। उम्मीदवारों के चयन को लेकर जो चर्चा है वो शुरू हो चुकी है। माना जा रहा है कि बहुत जल्द ही जो सूची है वो आ सकती है। दोस्तों, इस बैठक में खास तौर से बसपा सुप्रीमो ने बीजेपी पर जोरदार हमला बोला। किस तरीके से लोगों को धर्म के नाम पर बरगलाया जा रहा है, किस तरीके से राम मंदिर को मुख्य मुद्दा बनाकर और सारे मुद्दों से भागा जा रहा है, इसको लेकर भी बसपा सुप्रीमो ने बीजेपी को आईना दिखाया है। उन्होंने कहा है कि सरकार की जिम्मेदारी क्या है कि गरीबी से गरीबों को निजात दिलाए, बेरोजगारों को बेरोजगारी से निजात दिलाए, भ्रष्टाचार पर शिकंजा कसा जाए, लेकिन ऐसा हो नहीं पा रहा है। उन्होंने कहा है कि अब देश निर्माण के लिए बीएसपी ही एकमात्र पार्टी है जो देश का सही मायने में निर्माण कर सकती है। उन्होंने बीजेपी पर चोट करते हुए कहा है कि इक्यासी करोड़ लोग आज भी पांच किलो अनाज पर निर्भर हैं, इस पर कोई भी सोच नहीं रहा है। इक्यासी करोड़ लोग, सोचिए दोस्तों, क्या कभी टीवी मीडिया ने इस पर डिबेट किया कि हमारे देश में इक्यासी करोड़ लोग पांच किलो अनाज पर निर्भर हैं? बसपा सुप्रीमो ने इसको लेकर चिंता जाहिर की है। कहा है कि इक्यासी करोड़ लोग जिस देश में गरीब हैं, जिन्हें पांच किलो अनाज पर निर्भर रहना पड़ता है, उस देश में तरक्की कैसे आएगी, इस पर भारतीय जनता पार्टी को सोचना चाहिए।
जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी मीडिया और प्रचार पर धन बल का इस्तेमाल कर रही है और किस तरीके से अपार धन खर्चा कर रही है, जनहित जन कल्याणकारी में कोई खर्च नहीं कर रही है, इसको लेकर भी उन्होंने हैरानी जताई है। उन्होंने कहा ये सरकार सिर्फ और सिर्फ लोगों को बरगलाने का काम कर रही है, सिर्फ और सिर्फ मंदिर के नाम पर यह सरकार 2024 में चुनाव लड़ने जा रही है, लेकिन हम 2024 का चुनाव विकास के मुद्दे पर लड़ेंगे। दोस्तों, आपको यहां पर याद दिला दूं कि बसपा सुप्रीमो की जो उपलब्धियां रही हैं उसको लेकर चुनाव में जाया जाएगा। एक बड़ी बात सामने आई है इसमें कि चार बार मुख्यमंत्री रही थी बसपा सुप्रीमो उत्तर प्रदेश की, और उस दौरान उन्होंने क्या काम किए थे, क्या उपलब्धियां थीं, उन उपलब्धियों का बखान किया जाएगा। जो उनके कार्यकर्ता पदाधिकारी हैं गांव-गांव तक जा रहे हैं और बता रहे हैं कि बसपा सुप्रीमो ने जैसे उत्तर प्रदेश में विकास किया, वैसे अगर वो मुख्यमंत्री बनेंगी तो वो देश का विकास करेंगी। देश की तस्वीर तकदीर बदलने का काम सिर्फ और सिर्फ बसपा सुप्रीमो ही कर सकती हैं। इस मुद्दे पर बहुत ज़्यादा इस समय चर्चा हो रही है। दोस्तों, अब बसपा सुप्रीमो को प्रधानमंत्री के तौर पर भी प्रोजेक्ट किया जा रहा है। कई सारे नेता इस समय बयान भी दे रहे हैं। अलग-अलग नेताओं की बात छोड़िए, बसपा के कई बड़े नेता इस समय मायावती जी को मुख्यमंत्री का सबसे बड़ा दावेदार मान रहे हैं, चाहे वो आकाश आनंद हो या फिर विश्वनाथ पाल जो उत्तर प्रदेश बीएसपी अध्यक्ष हैं, वो भी ये कह चुके हैं कि मायावती जी ही अगली प्रधानमंत्री बनेंगी। तो लोकसभा चुनाव में तमाम जो मुद्दे हैं उसको लेकर गरीबी, बेरोजगारी, महंगाई को मुद्दा बनाते हुए बीएसपी चुनाव लड़ेगी, विकास के मॉडल पर फोकस करेगी और राम मंदिर का जो उद्घाटन हो रहा है उसमें बसपा सुप्रीमो नहीं जाएंगी। साफ तौर पर उन्होंने मना कर दिया है, निमंत्रण मिला है लेकिन वो वहां पर नहीं जाएंगी। दोस्तों, उम्मीदवारों की चयन की जो प्रक्रिया है वो शुरू हो गई। इस समय की सबसे बड़ी खबर आप तक पहुंचा रहा हूं, जो उम्मीदवारों की चयन की प्रक्रिया है वो शुरू हो गई। माना जा रहा है कि बहुत जल्द सूची जारी हो सकती है। दोस्तों, ध्यान देने वाली बात यह है कि इस बैठक में उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश के पदाधिकारी थे। यही पदाधिकारी उम्मीदवारों की शिनाख्त करेंगे, पहचान करेंगे और नाम भेजे जाएंगे। तो उसको लेकर क्या कहा गया है ये मैं आपको बताता हूं। इसको लेकर बसपा सुप्रीमो ने कहा है कि ये जो लोकसभा का चुनाव है बेहद ही महत्वपूर्ण है, जिसके लिए पार्टी के लोगों को पूरी गंभीरता के साथ अच्छे और मजबूत पार्टी उम्मीदवारों को चुनने की जिम्मेदारी है, ताकि बेहतर नतीजे प्राप्त हो पाएं, जनहित की मजबूत सरकार देश में बनाई जा सके। तो इस समय एक ही लक्ष्य है बीएसपी का कि जनहित की सरकार कैसे बनाई जाए। पिचासी उम्मीदवारों के चयन को लेकर जो प्रक्रिया है दोस्तों वो शुरू हो गई है। पिचासी उम्मीदवारों पर मंथन हो चुका है और माना जा रहा है सूची बहुत जल्द आ सकती है। पिचासी मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि 80 लोकसभा सीटें उत्तर प्रदेश में हैं और 5 लोकसभा सीटें उत्तराखंड में हैं। तो उत्तर प्रदेश उत्तराखंड की सीटों को लेकर चर्चा हो चुकी है। तो यहां गौर करने वाली यह है कि बसपा सुप्रीमो ने कहा है कि बेहतर रिजल्ट हमें इस बार लाना है, हमें इस बार किसी भी कीमत पर जनहित की मजबूत सरकार बनानी है, क्योंकि ये जो सरकारें चाहे कांग्रेस की रही हों चाहे भारतीय जनता पार्टी की रही हों, इन्होंने हमेशा लोगों को छलने का काम किया है। लेकिन अब हम सरकार बनाएंगे और जब हमारी सरकार बनेगी तभी जाकर इस देश से गरीबी खत्म होगी, भ्रष्टाचार खत्म होगा और महंगाई पर लगाम लगेगी और जो नफरत की राजनीति है वो तभी खत्म हो पाएगी। जब अंबेडकरवादी सरकार बनेगी तब जाकर जो तमाम विकृतियां समाज में आ चुकी हैं उस पर लगाम लगाई जा सकती है। दोस्तों, कहा भी जाता है कि अगर बसपा सुप्रीमो एक बार प्रधानमंत्री बन गई, एक बार बन गई तो उन्हें कुर्सी से हटाना नामुमकिन हो जाएगा। बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप, उन्हें कुर्सी से हटाना नामुमकिन हो जाएगा, क्योंकि लोग असली मॉडल देखेंगे, असली मॉडल देखेंगे कि सरकार कैसे चलाई जाती है, ठीक वैसे ही जैसे उत्तर प्रदेश में उन्होंने करके दिखाया है। जो इतनी बड़ी सूबे को चला सकता है वो देश को भी अच्छे तरीके से चला सकता है, क्योंकि बीएसपी एक मूवमेंट है और अंबेडकरवादी विचारधारा से प्रेरित है और जो हिंदुत्ववादी विचारधारा को कड़ी टक्कर देने का मादा रखती है। तो दोस्तों, अब बीएसपी सुप्रीमो को प्रधानमंत्री के तौर पर प्रोजेक्ट किया जाने लगा है, चाहे वो आकाश आनंद हो चाहे विश्वनाथ पाल जी हो, तमाम नेता अब ये कह रहे हैं कि अब बहन जी ही देश की अगली प्रधानमंत्री बनेंगी और जनता चाहेगी तो ये जो शुभ काम है हो जाएगा। क्योंकि देखिए, जिसके पास वोट है उसी के पास ताकत है। तो जनता क्या नहीं कर सकती है, जनता जिसे चाहे उसे उस पद पर बिठा सकती है। दोस्तों, ये जो मौजूदा सरकार है वो सिर्फ और सिर्फ कहा जा रहा है कि ध्रुवीकरण कर रही है, हिंदू मुसलमानों के बीच में खाई पैदा कर रही है और नफरत की राजनीति हो रही है। इसीलिए नफरत को भी देश से खत्म करना है और नफरत को अगर देश से खत्म करना है तो देश को एक अच्छी सरकार चाहिए, एक अच्छी सरकार, एक स्वच्छ सरकार, एक अंबेडकरवादी सरकार जो वाकई संविधान को सही तरीके से इस देश में लागू करा पाए, क्योंकि संविधान भी अभी देश में सही तरीके से लागू नहीं हुआ, इसीलिए आज भी लोग अपने अधिकारों से वंचित हैं। कहा तो ये जा रहा है कि 2024 के बाद चुनाव नहीं होगा, कहा तो ये जा रहा है कि 2024 के बाद देश हिंदू राष्ट्र बन जाएगा। तमाम तरह तरह की बातें हो रही हैं और इसीलिए ये जो चुनाव है बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत महत्व है इस चुनाव का। दोस्तों, बसपा सुप्रीमो भी इस तरफ रेखांकित कर रही हैं चीजें कि ये जो चुनाव है कोई मामूली चुनाव नहीं है।
ये असली परीक्षा की घड़ी दरअसल जनता की है। अब जनता क्या करेगी 24 में, ये जनता के ऊपर है। बहरहाल अब 85 उम्मीदवारों का ऐलान बहुत जल्द होने वाला है और गठबंधन को लेकर आपको बताया हमने कि अकेले फिलहाल वो चुनाव लड़ेंगी। हालांकि इस समय तीसरे मोर्चे की भी सुगबुगाहट है, लेकिन फिलहाल अभी ऐसी कोई बयानबाजी बसपा नेताओं की तरफ से नहीं हुई है। बसपा सुप्रीमो ने ऐसा कोई बयान नहीं दिया है, लेकिन माना जा रहा है कि कुछ खेला होगा। आचार संहिता लगने के बाद कुछ बड़ा ऐलान होगा, लेकिन फिलहाल अब वक्त बहुत कम है, इसलिए उम्मीदवारों की चयन की प्रक्रिया जो है वो तेज कर दी गई है और अब मायावती जी को प्रधानमंत्री बनाने की जो कोशिश है उसे भी तेज कर दिया गया है। बहरहाल दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को लेकर आपकी क्या प्रतिक्रिया है? क्या वाकई बीएसपी सुप्रीमो देश की अगली प्रधानमंत्री बन सकती हैं? इसको लेकर आपकी क्या राय है, क्या सुझाव है? अपनी प्रतिक्रिया आप लोग जरूर दीजिए। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, सहयोग करिए, वीडियो को जन जन तक पहुंचाइए जिससे देश की जनता जागरूक हो। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।